Welcome to Study Vibe. Study Vibe पे आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं एक नई लेक्चर सीरीज स्टार्ट करने जा रहा हूँ, भारत में यूरोप, भारत में यूरोप के आगमन से महात्मा गांधी के युग तक की कहानी, और इसके साथ संविधान जो हमारा है कॉन्स्टिट्यूशन, वो भी आपको यहाँ पर इसी के साथ में एक सीरीज और आएगी, दोनों साथ साथ में चलेगी, हम वहाँ तक पहुँचने की कोशिश करेंगे। और साथ में एक सीरीज और है, बंगाल का जो अलग अलग गवर्नर्स बने हैं उनकी भी एक सीरीज इसके साथ में स्टार्ट करने जा रहा हूँ। तो आपको लॉट ऑफ नॉलेज यहाँ पर मिलने वाला है। और चलिए स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर्स को। माई तो आज जो हम पहला लेक्चर करने जा रहे हैं इस सीरीज का, तो पहला लेक्चर हम करेंगे भारत में यूरोप का आगमन, यूरोपियन का आगमन। तो पहला पॉइंट यहीं से स्टार्ट हुआ है कि यूरोपियन का जो आगमन हुआ है वहाँ से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। और उसके साथ में पार्ट वन में पुर्तगाली और भी अनेक पार्ट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं उससे पहले Study Vibe, ये आपका अपना चैनल है, इसको सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब पे, Study Vibe Education नाम है इसका। और माई सेल्फ आशुतोष टेलर, आप सभी को पता ही होगा जो इस चैनल से जुड़े हुए हैं, और जो नहीं भी जुड़े हैं, पहली बार जुड़े हैं तो मुझसे आपको कंटिन्यू लेक्चर्स मिलेंगे। माई सेल्फ आशुतोष टेलर। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर्स को। उससे पहले यहाँ पर हम एक डिवाइडेशन से पहले हम थोड़ा सा पहले की बात करते हैं, उसके बाद मैं अपना लेक्चर स्टार्ट करूँगा। तो हम सबसे पहले ये देखते हैं कि हम भारत, भारत की हिस्ट्री के साथ में 1857 की क्रांति हुई थी, उससे पहले अंग्रेज़ों का आगमन हुआ था, उससे पहले कौन-कौन भारत आया था, वहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं। और अंग्रेज़ों के साथ जैसे जैसे हमने जो भी रिफॉर्म होंगे, जो भी नए एक्ट बनेंगे, उसके साथ में हम इसको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आए थे पुर्तगाली, फिर आए थे डच, इसे कैटेगरी में डिवाइड करके मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। फिर आए हैं अंग्रेज और डेनिश, फ्रांसी। तो इस कंटिन्यूस सीरीज़ को चलेंगे, ज़्यादा फास्ट भी नहीं होगा, ज़्यादा स्लो भी नहीं होगा, कंटिन्यू हम इस लेक्चर को कर पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं पुर्तगाली से। पुर्तगाली जो आए थे, पुर्तगाली यहाँ पर पुर्तगाली से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको नाम, एक नाम याद आता है पुर्तगाली में, वास्को डी गामा। तो पहले नाम से हम स्टार्ट करते हैं, वास्को डी गामा। बिल्कुल लो लेवल से आपको स्टडी होगी यहाँ पर। और जो वास्को डी गामा आए थे वो भारत सबसे पहले 17 मई, ऐसी डेट बताई गई है, 17 मई 1498 ईस्वी में आए थे। कहाँ आए थे ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी। तो वह आए थे उतमाशा, उतमाशा अंतर रीप, ठीक है, ये एक द्वीप है, कैप, इस इंग्लिश में कैप्ट ऑफ गुड गुड होप कहा गया। ये एक द्वीप है, इस द्वीप पर सबसे पहले आए थे, ठीक है। और एक देखा जाए तो भारत के किस द्वीप पे आए थे, तो भारत के काली कालीकट कालीकट बंदरगाह, कालीकट बंदरगाह जो भारत के अंदर है, जो है भारत में है। और किसके शासन में आए थे, तो जामोरिन द्वारा उनका स्वागत किया गया था। ये इनके शासनकाल में आए थे, शासक थे जामोरिन, उनके द्वारा स्वागत किया गया था, जामोरिन द्वारा इनका स्वागत किया गया था कालीकट बंदरगाह पर। तो ये इसका छोटा सा मैंने इसको डिस्कस किया। इसके साथ में अगर एक नोट डालते हैं, अगर एक नोट लेते हैं तो इसका नोट क्या हो सकता है, इसका नोट होगा, छोटा सा नोट ले लेते हैं इसके साथ में, नोट में लिख देते हैं। तो यहाँ पर गुजराती व्यापारी व्यापारी अब्दुल अब्दुल्ला का सहयोग, ये उस समय वापस चले गए थे, पर इसके बाद में गुजराती एक व्यापारी था अब्दुल्ला, उसके सहयोग से ये पुनः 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 भारत 1502 ईस्वी में आए थे, लौट कर आए थे। तो कब आए थे, पुनः कब आए थे, तो पुनः 1502 ईस्वी में आए थे और व्यापारी का नाम था अब्दुल्ला। यहाँ तक का आपको समझ में आया। इस नोट में एक दो नोट और हैं, वो भी हम देख डिस्कस कर लेते हैं आपके साथ। इसमें एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि पुर्तगाली पहला गवर्नर जो था फ्रांसी डी अल्मीडा, फ्रांस फ्रांसीसी डी अल्मीडा नाम से था, उसने blue pottery blue water pottery का जनक कहा जाता है। तो इसको याद रखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ब्लू ब्लू पॉटरी से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो प्रथम पुर्तगाली प्रथम पुर्तगाली गवर्नर प्रथम पुर्तगाली गवर्नर जो है फ्रांसीसी डी अल्मीडा, फ्रांसीसी फ्रांसीसी डी अल्मीडा, फ्रांसीसी डी अल्मीडा, इनका जो ईयर था वो था 1505 से 1509 ईस्वी तक, ठीक है। और इन्होंने जो एक चीज़ की थी वो की थी blue water polity pottery, blue water pottery का इनको जनक कहा जाता है।
ठीक है, यहाँ तक का ध्यान रखना है। तो हमने अभी तक क्या पढ़ा उसको एक बार डिस्कस कर लेते हैं। हमने पुर्तगालियों के बारे में पढ़ा, सबसे पहले वास्को डी गामा आए थे, वास्को डी गामा सबसे पहले आए थे और सत्रह सत्रह मई चौदह सौ चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में, ठीक है ना, फोर्टीन नाइन्टी एट ईस्वी में आए थे। उतमासा आंतरिक अंतरिक द्वीप पर, अंतरिक द्वीप पर आए थे, जिसे कैप ऑफ गुड होप भी कहा जाता है। और ये कालीकट बंदरगाह पर आए थे। शासक जो था जमुनोरीन जमारीन जमारीन नाम के एक शासक थे, उन्होंने उनका स्वागत किया था। तो और गुजरात में अब्दुल्ला के सहयोग से ये पुनः आए थे, पहले चले गए थे फिर पुनः आए थे चौदह सौ पंद्रह सौ दो ईस्वी में। और जो इनका प्रथम पुर्तगाली गवर्नर जो था वो फ्रांस का डी अल्मीडा था, पंद्रह सौ पाँच से पंद्रह सौ नौ ईस्वी तक। आगे चलते हैं, इसके अंदर अगला आता है, आ, पहला आया था, ठीक है ना, अगला है अल्बुक कॉर्क, ठीक है, अल अल्बुक कॉर्क एक और शासक था या एक और यात्री था, वो आया था यहाँ पर, वो आया था पंद्रह सौ नौ ईस्वी से पंद्रह सौ पंद्रह ईस्वी तक, ठीक है, पंद्रह सौ नौ से पंद्रह सौ पंद्रह ईस्वी तक। और चौदह सौ में वो आए थे और वो वापस गए थे, तो उनका बीच का कार्यकाल थोड़ा सा टूटा हुआ बताया जाता है, ठीक है ना। आगे चलते हैं यहाँ से, यहाँ पर एक चीज़ और मेरी रह गई, मैं उसे भी वापस डिस्कस कर देता हूँ क्योंकि मुझे लगता है मैं उसमें भूल गया हूँ। जो पहली व्यापारिक कोठी थी यहाँ पर, यहाँ इन्होंने वापस चले गए थे, पर इसके पहले एक क्वेश्चन ये हो सकता थी कि इनकी प्रथम व्यापारिक कोठी, प्रथम व्यापारिक व्यापारिक कोठी कहाँ बनाई थी पुर्तगालियों ने, प्रथम व्यापारिक कोठी कहाँ बनाई थी? तो आपको इसको थोड़ा सा लर्न रखना है, मैं इसमें थोड़ा सा भूल गया था। तो पंद्रह सौ तीन ईस्वी के अंदर कोची में बनाई थी। कहाँ बनाई थी? कोची, कोचीन के अंदर पंद्रह सौ तीन ईस्वी में प्रथम व्यापारिक कोठी बनाई थी इन्होंने, पुर्तगालियों ने। अल्बुकर्क जो है वो पंद्रह सौ नौ ईस्वी से पंद्रह सौ पंद्रह ईस्वी तक थे। इनका जो वास्तविक नाम है, यहाँ से थोड़ा सा आपको वा, वास्तविक नाम जो है इनका वास्तविक नाम, ठीक है, वास्तविक जो थे ये ये वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं। पुर्तगालियों के वास्तविक संस्थापक अगर पूछा जाता है तो अल्बुर्क कर कॉर्क, अल्बुर्क कॉर्क को कहा जाता है। ब्लू पॉटरी इन्होंने बैन कर दी थी, ठीक है ना, ब्लू वाटर इन्होंने क्या करी थी, बैन कर दी थी।
बैन कर दी थी। ठीक है, अगला पॉइंट देखते हैं इसके साथ। और इन्होंने एक चीज़ ये भी बोली थी कि भारतीय महिलाओं जो थे, भारतीय भारतीय महिलाओं को पुर्तगाली व्यक्तियों के विवाह के लिए भी उन्होंने प्रोत्साहित किया था। तो विवाह के लिए प्रोत्साहित किया था। ठीक है, किसको किया? तो पुर्तगाली पुर्तगालियों को भारतीय स्त्रियों भारतीय स्त्रियों से विवाह के लिए प्रोत्साहित किया था। तो ऐसा भी इसमें बताया गया है। ठीक है ना, यहाँ तक हमने देखा। फिर एक और चीज़ देखते हैं, इसमें एक पद्धति आती है कॉटर्जन पद्धति, कार्टेजन पद्धति, सॉरी कॉटर्जन नहीं कार्टेजन पद्धति। कार्टेजन पद्धति क्या होती है, इस चीज़ को हम देखते हैं। तो कार्टेजन पद्धति जो होती है वो ये पद्धति थी कि पानी के अंदर जो चौकियाँ बनाई जाती हैं, जहाँ बड़े बड़े जहाज़ अगर समुद्र से निकलते हैं तो जैसे आ, हमारा दिल्ली मुंबई हुआ तो वहाँ से कोई जहाज़ निकलेगा तो उसको क्या होगा कि वहाँ से निकलने के लिए कुछ टैक्स देना पड़ेगा, या फिर उसके अंदर कुछ आने के लिए राजकुमार को टैक्स देना पड़ेगा, तो उसको बोला गया था, सॉरी राजकुमार को नहीं, वहाँ की चौकी को टैक्स देना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये लिख सकते हैं, पानी की, पानी में, पानी में चौकी, चौकी बनाकर जहाज़ों, जहाज़ों से आने तथा जाने का, तथा जाने का टैक्स वसूलना। ठीक है, आने और जाने का क्या, क्या करना है, टैक्स वसूलना है, ये चीज़ वहाँ पे की जाती थी। इसी के अंदर एक पॉइंट और है, पंद्रह सौ सोलह सौ इकसठ ईस्वी का एक पॉइंट है, सोलह सौ इकसठ का एक पॉइंट है। तो वहाँ पर टैक्स वसूला। इसके बाद में सोलह सौ इकसठ ईस्वी का एक, इसको वापस लिखता हूँ एक सेकेंड, सॉरी, सोलह सौ इकसठ ईस्वी में एक चीज़ और हुई थी, एक पॉइंट यहाँ और बनता है, सोलह सौ इकसठ। सोलह सौ इकसठ ईस्वी में पुर्तगाली राजकुमार जो राजकुमारी थी कैथलीन, उसका, उनका विवाह अंग्रेज अंग्रेज राजकुमार चार्ल्स सेकंड के साथ हुआ था। तो दिल्ली जो, मुंबई जो था वो क्या अंग्रेजों को पुर्तगालियों के साथ दहेज में दे दिया गया था और वहाँ से पुर्तगालियों का शासन समाप्त हो गया था। तो इस चीज़ को यहाँ से एक बार नोट कर लेता हूँ। यहाँ से इनका पुर्तगाली राजकुमारी पुर्तगाली राजकुमारी कैथलीन कैथरीन का विवाह अंग्रेजी राजकुमार अंग्रेजी राजकुमार हम्म अंग्रेजी राजकुमार के साथ अंग्रेजी राजकुमार चार्ल्स सेकंड के साथ हुआ। साथ हुआ। मुंबई यहाँ पर मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ। मुंबई जो थी वो क्या थी? दहेज में, मुंबई दहेज में दे दी। और यहाँ पे क्या होता है, पुर्तगालियों का गाली शासन समाप्त। यहाँ पुर्तगालियों का शासन समाप्त हो जाता था। हमने पुर्तगाल के बारे में पढ़ लिया, दो हमने यहाँ पर पढ़े थे, ठीक है ना। पुर्तगालियों के साथ में हमने वास्को डी गामा पढ़ा और अल्बर्ट अल्बर्ट को पढ़ा और यहाँ पर कार्टेशियन पद्धति पढ़ी। और सोलह सौ इकसठ को हमें याद रखना है, यहाँ पर इनका क्या होता है, अंत हो जाता है पुर्तगालियों का, ठीक है ना। किसका विवाह होता, कैथलीन का विवाह हुआ था राजकुमारी का, और चार्ल्स सेकंड के साथ हुआ था। तो ये यहाँ पर हमने इतना पढ़ा। इसके साथ में हम आगे देखते हैं, अब देखते हैं डच। सेकंड नंबर पर आते हैं डच। तो भारत में सबसे पहले डच कहाँ आए थे? तो जो वास्तव में डच जो थे अभी के वर्तमान के हॉलैंड, पहले नीदरलैंड बोला जाता था, नीदरलैंड के निवासी थे, नीदरलैंड के निवासी थे। और वर्तमान में, प्रेजेंट में, पूर्व में जो था, पूर्व में इसे हॉलैंड कहा गया था, ठीक है। पूर्व में हॉलैंड था, अब ये नीदरलैंड हो चुका है। बात चलती है पंद्रह सौ छियासठ ईस्वी की। जैसे ही वो गए थे उसके बाद में इन लोगों ने, उनके बाद में आए थे थोड़े से, तो इसमें थोड़ा सा ईयर का डिफरेंस दिखता है अपन को। पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी के अंदर कार्बो कार बेन कार्बेनोलिस जो थे डी कार्बन, कार्बनोट डी हाउटमैन जो थे वो आए थे सुमात्रा। सुमात्रा एक ब्रिज का नाम, मतलब टापू का नाम है, वहाँ वो आए थे सुमात्रा। ये है इंडोनेशिया के अंदर, सुमात्रा इंडोनेशिया। सुमात्रा ब्रिज द्वीप के ऊपर आए थे, तो इसमें इतना ही याद रख सकते हैं, सुमात्रा इंडोनेशिया का द्वीप है। सबसे पहले आए थे इंडोनेशिया के द्वीप पर। फिर और उन्होंने एक चीज़ की थी, इसके साथ ही यहाँ पर एक चीज़ और बोली गई थी। अगला नेक्स्ट पॉइंट है 1603 ईस्वी के अंदर यहाँ पर उन्होंने अपनी प्रथम फैक्ट्री खोल दी थी, मतलब यहाँ पर पहली प्रथम फैक्ट्री, प्रथम फैक्ट्री जो खोली थी वो इन्होंने खोली थी महसूर, मसूलीपट्टम। मसूलीपट्टम के अंदर इन्होंने पहली अपनी व्यापारिक फैक्ट्री खोल ली थी। और दूसरी जो इन्होंने खोली थी, दूसरी कोठी जो खोली थी, दूसरी कोठी खोली थी पुलीकट में, ठीक है। पहली जो खोली थी वो मसूलीपट्टम में खोली थी और दूसरी खोली थी पुलीकट के अंदर, ठीक है। इसी के साथ अगला पॉइंट है कि सत्रह सौ उनसाठ ईस्वी के अंदर इनका पतन हो गया, ठीक है। और बेदरा का युद्ध जो था वो अंग्रेजों से हार गए, अंग्रेजों से हार गए और उन्हें छोड़ के जाना पड़ा, ठीक है। और इसी के साथ में डच यहाँ पर समाप्त होते हैं। डच के साथ में तीसरा पॉइंट हम लेते हैं, तीसरे हमारे जो थे, तीसरे हम अंग्रेजों को लेते हैं, ठीक है। पांच हैं यहाँ पर टोटल, हमने पांच पढ़े हैं। अंग्रेज, अंग्रेजी या अंग्रेज भी बोल सकते हैं, मैंने गलत लिखा वैसे तो, अंग्रेज। अंग्रेजों का सबसे पहले एक चीज़ देखना होगा कि आपको थोड़ा सा यहाँ पर कंपनी का नाम ध्यान होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक कंपनी थी कि governor and company of Manchester of London, ये एक कंपनी थी जो छोटे-छोटे व्यापारिक समूहों से मिलकर बनी हुई थी। तो ये एक कंपनी थी, तो लं-, लंदन मैनचेस्टर के नाम पर एक व्यापारिक समूह था वहाँ पर, ठीक है ना, लंदन के अंदर। उन्होंने एक शर्त रखी थी, अ, अ, उस समय की राजकुमारी एलिजाबेथ के कि पूर्वी देशों के अंदर हम व्यापार करने के लिए अनुमति चाहते हैं। तो उन्होंने पहले तो मना कर दिया, पर पंद्रह वर्षों के लिए उन्होंने हाँ भरी थी, ठीक है ना। एग्रीमेंट किया था कि पंद्रह वर्षों तक आपको व्यापार करना है, पुनः लौट जाना है, और ऐसा हुआ भी, ठीक है। व्यापार करने के लिए आए और काफ़ी टाइम तक उनको यहाँ से कुछ बहुत सी चीज़ें मिलने लगी, तो उनको इंटरेस्ट ज़्यादा हो गया। फिर उन्होंने आगे बढ़ने के लिए भी बोला। तो जेम्स फर्स्ट ने सोलह सौ नौ समथिंग ईस्वी में स्थापित पूरी ही अनुमति दे दी स्थायी रूप से। तो ये चीज़ थी अंग्रेज़ों की। तो अंग्रेज़ों से स्टार्ट करते हैं। तो अंग्रेज़ों में स्टार्ट करने से पहले पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी के अंदर यहाँ पर सबसे पहले गवर्नर एक कंपनी थी, गवर्नर, गवर्नर, ठीक है, governor and company, governor and company of Manchester, of Manchester, Manchester, sorry लिखने में गलती, मैनचेस्टर ऑफ, ऑफ लंदन की एक कंपनी थी, ठीक है, कंपनी थी। ये कंपनी थी, ये कंपनी ने क्या किया था कि ल, उसी के अंदर लंदन, इसका लंदन में जो नाम था लंदन मैनचेस्टर, ठीक है, ये ग्रुप था लंदन मैनचेस्टर एडवेंचर्स के नाम से एक, के नाम से, नाम से व्यापारिक, व्यापारिक जो था समूह था, ठीक है, व्यापार करते थे, व्यापारिक समूह था। उन्होंने अनुमति मांगी थी, उन्होंने मांगी थी पंद्रह, सॉरी इकतीस दिसंबर सोलह सौ के अंदर राजकुमारी जो एली, एलिजा, एलिजाबेथ, एलिजाबेथ थी, एलिजाबेथ ने पूर्वी पूर्वी देशों, ठीक है ना, पूर्वी देशों के, पूर्वी देशों में व्यापार की अनुमति दे दी, ठीक है, व्यापार की अनुमति प्रदान कर दी। वो भी कितने टाइम के लिए, तो वो दिया था फिफ्टीन ईयर्स के लिए, ओनली फिफ्टीन ईयर्स के लिए, ठीक है ना, पंद्रह वर्षों के लिए उन्होंने पहले ऐसी अनुमति दे दी। पर जैसे ही व्यापार अच्छा होने लगा तो इस ग्रुप ने जो वहाँ के जेम्स फर्स्ट थे, राजा जेम्स फर्स्ट से कहा सोलह सौ नौ ईस्वी में, क्योंकि व्यापार अच्छा होने लग गया था, तो उन्होंने बोला कि इसे क्या कर दिया जाए, इस पंद्रह वर्ष की अनुमति को हटाकर उन्होंने स्थायी, स्थायी अनुमति प्रदान कर दी, स्थायी अनुमति प्रदान कर दी व्यापार के लिए, ठीक है ना। ये कहा, कह दिया गया कि आप अपने हिसाब से व्यापार कीजिए स्थायी रूप से, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। स्थायी अनुमति प्रदान कर दी। अब यहाँ पर एक चीज़ और आती है, captain captain Hawkins. Captain Hawkins यहाँ पर एक बड़ा रोल निभाते हैं अंग्रेजों की तरफ से, क्योंकि यहाँ से थोड़ा सा युद्ध का जो होता है, जहांगीर, जहांगीर के दरबार में आए थे कैप्टन हॉकिंस। उस समय जहांगीर थोड़े से कह सकते हैं कि नागौर दरबार में थे जहांगीर उस समय, तो उस समय उनका मिलना नहीं हुआ था। तो कैप्टन हॉकिंस जो थे वो 1608 ईस्वी में जहांगीर से मिलने आए, जहांगीर से मिलने आए थे, ठीक है ना। जहांगीर से, जहांगीर के दरबार में आए थे पर उनसे मुलाकात नहीं हुई, ठीक है ना। 1608 से 1612 ईस्वी तक वो यहाँ रहे, ठीक है। और हॉकिंस को हेक्टर, जो हॉकिंस आए थे वो लंदन से हेक्टर जहाज के ऊपर आए थे, हेक्टर जहाज के ऊपर चलकर आए थे। इसमें इंग्लिश खान की उपाधि इनको दी गई थी, इंग्लिश खान, क्योंकि इन्होंने जहांगीर के साथ बहुत अच्छे संबंध स्थापित कर लिए थे, ठीक है ना। तो जहांगीर ने यहाँ पर इनको एक उपाधि दी थी और उन्हें 2000 की मनसब भी, मनसब जो होता है वो क्या होता है कि उस समय कुछ उपाधि देते थे तो उसके उपलक्ष्य में कुछ पैसे दिए जाते थे, तो उन पैसों को लिए दिया जाता था। तो ये जो मनसब की जो अपन कह सकते हैं उपाधि दी गई थी, ये मंगोलों, मंगोलों की सैन्य व्यवस्था है, मतलब उस सैन्य व्यवस्था के अंदर ऐसा किया जाता है, मंगोलों की सैन्य व्यवस्था के अंदर ऐसा किया जाता है, ठीक है ना। तो अकबर के द्वारा दी गई थी ये सैन्य व्यवस्था जो थी, ये अकबर के द्वारा दी गई थी, ठीक है ना। और यहाँ पर इसे मनसब कहा जाता है। ये चीज़ आपको पॉइंट आउट रखनी है, किस जहाज में आए थे ये भी ध्यान रखना है, और क्या दिया गया था और कितने हज़ार की मनसब दी गई थी, यहाँ तक आपको थोड़ा सा। फिर 1615 ईस्वी के अंदर sir Thomas Roe, sir Thomas Roe जो हैं, सर टॉमस रो ने, आ, ने सर टॉमस रो जो थे वो राजदूत बनकर आए थे जेम्स फर्स्ट के। जेम्स फर्स्ट वहाँ के शासक थे इंग्लैंड के, के राजदूत का राजदूत बनकर आया था।
राजदूत, राजदूत बनकर आए थे, ठीक है ना। कहाँ आए थे कि वो तो आके चले गए थे, पर जहांगीर के पास आए थे। जहांगीर, जहांगीर से, से इनकी मुलाकात जहांगीर से, फिर वो आए तब इनकी मुलाकात जहांगीर से अजमेर में, अजमेर के अंदर एक दुर्ग है मैगजीन दुर्ग, अजमेर के मैगजीन दुर्ग में मुलाकात मुलाकात हुई करते हैं, ठीक है ना। अजमेर में जहांगीर से मुलाकात हुई थी अजमेर के अंदर मैगजीन दुर्ग में। आपको ये याद रखना है कि sir Thomas Roe James first के राजदूत बनकर भारत आए थे पंद्रह सौ, सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में, और उन्होंने जहांगीर से जहां मुलाकात की थी वो जगह थी मैगजीन दुर्ग, और वो था अजमेर का, ठीक है ना। आपको ये पॉइंट याद रखना है। इसी के साथ एक नोट लिखते हैं, उस नोट के अंदर थोड़ा बहुत हम वापस डिस्कस करेंगे कि कहाँ से क्या हुआ था और कहाँ से कितना हुआ था। यहाँ पर दो चीज़ रहती है, मैं उस नोट के साथ में आपको बताना चाहूँगा कि पहली व्यापारिक कोठी कहाँ बनी थी, ठीक है ना। इनकी पहली व्यापारिक कोठी प्रथम, एक यहाँ ऊपर मैं एक चीज़ बताना भूल गया कि जो अजमेर के अंदर ये मैगजीन दुर्ग में मिले थे तो उस समय दोस्ती का शाही फरमान जो था वो जहांगीर द्वारा दे दिया गया था। तो यहाँ पर एक चीज़ और लिख सकते हैं, शाही फरमान, शाही फरमान जारी, व्यापार के लिए जो शाही फरमान जारी करना था वो शाही फरमान यहाँ पर जारी कर दिया गया था और पहली व्यापारिक कोठी भी स्थापित कर दी गई थी। तो प्रथम व्यापारिक, व्यापारिक कोठी, प्रथम व्यापारिक कोठी कहाँ बनाई थी, कब बनी थी, तो इस चीज़ को नोट करते हैं। 1608 ईस्वी के अंदर बनी थी और, और कहाँ बनी थी, सूरत के अंदर बनी थी। अभी अंग्रेजों द्वारा बनाई गई थी। ये थोड़ा सा अस्थायी थी, ठीक है ना, अंग्रेजों द्वारा ये थोड़ी अस्थायी थी। तो सोलह सौ इकसठ ग्यारह ईस्वी के अंदर एक स्थायी कोठी बना दी गई थी, ठीक है ना। पहले अस्थायी थी, फिर 1611 ईस्वी में स्थायी कोठी बनाई गई। यहाँ तक का आपको समझ में आया होगा, आई होप। इसी के साथ एक चीज़ और मैं ले लेता हूँ कि दक्षिण भारत में कब, दक्षिण भारत के अंदर भी उन्होंने पहली प्रथम कोठी बनाई थी। तो दक्षिण व्यापार के मकसद से उन्होंने दक्षिण भारत में भी एक कोठी बनाई थी। तो दक्षिण भारत में, दक्षिण भारत में प्रथम कोठी, ठीक है ना। दक्षिण भारत में उन्होंने जो प्रथम कोठी बनाई थी वो बनाई थी 1611 ईस्वी के अंदर ही बनाई थी, और वो भी वहीं जहाँ पे हमारे पहले पुर्त, सॉरी पुर्त थे, पुर्तों ने जहाँ बनाई थी वहीं उन्होंने भी बनाई थी। तो उसका नाम था मुल मुस मसूली पट्टम, मसूली पट्टम जो नाम था, वहाँ पर ही इन्होंने भी अपनी प्रथम कोठी बना दी थी। तो यहाँ से एक चीज़ और आती है कि सोलह सौ आठ अट्ठानवे ईस्वी में इन्होंने तीन नगरों को मिला दिया था, सताना, कलकत्ता और गोविंद गिरी। उसका पूरा एक बंगाल बनाया था, तीन तीनों का मर्ज कर दिया था, एक तीनों नगरों को बसाया था, ठीक है ना। तो ये चीज़ भी थी। सत्रह सौ सत्रह सौ ईस्वी में चार्नॉक, चार्नॉक ने, जॉब चार्नॉक थे, उन्होंने कलकत्ता की स्थापना की थी। तो यहाँ पर ये पॉइंट सबसे अच्छा यहाँ पर मेरे हिसाब से लगता है। इस पॉइंट को मैं फिर भी स्किप करना चाहूँगा। तो सत्रह सौ के अंदर जॉब चार्नॉक, जॉब चार्नॉक जो हैं उन्होंने क्या किया था, जॉब चार्नॉक ने कलकत्ता, जिसे कलकत्ता बोला जाता है, कलकत्ता की स्थापना स्थापना की। और Fort Abbas, Fort Abbas, Fort Abbas, Fort William, sorry Fort William, Fort William स्थापना की, ठीक है, फोर्ट विलियम की स्थापना की। यहाँ पर एक और चीज़ देखते हैं कि प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंसी जो होता है, प्रेसिडेंट, तो वहाँ पर जो पहले प्रेसिडेंट बने थे, प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट जो बने थे वो बने थे चार्ल्स आयर। चार्ल्स आयर, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट और पूछा हुआ क्वेश्चन भी है कि कलकत्ता में पहले प्रथम, प्रथम प्रेजी, प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट कौन बने थे, तो वो बने थे Charles Eyre. Charles Eyre, Charles Eyre, ये आईएमपी है थोड़ा सा, चार्ल्स आयर बने थे, यहाँ तक आपको ध्यान रखना है। और कलकत्ता जो थी उसको राजधानी कब बनाया था, इस लास्ट पॉइंट के साथ मैं अपनी क्लास को स्टॉप करूंगा। नेक्स्ट लेक्चर में आपको और भी मिलेगा। तो कलकत्ता की राजधानी जो बनी थी, कलकत्ता भारत की, भारत की राजधानी, राजधानी कब बनी थी, तो राजधानी बनी थी सत्रह सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ इकसठ तक कलकत्ता क्या थी? भारत की राजधानी थी। Thank you so much for watching this, have a great day, bye bye. आप सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए, मास्क पहनिए और कोविड नाइन्टीन का ध्यान रखिए और आप अपने आप को सुरक्षित रखें। Thank you so much और कीप वॉचिंग।